साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel online ITI Mantra में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रिजल्ट के बारे में। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं किस सेशन के बच्चों का रिजल्ट आ चुका है और किन सेशन के बच्चों का रिजल्ट अभी आगे डिक्लेयर होने वाला है, यानी आने वाली डेट्स में आने वाला है। और लास्ट में ये भी देखेंगे कि जिन बच्चों का रिजल्ट आ चुका है वो रिजल्ट को कैसे चेक करें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आपके सामने एक रिपोर्ट खुली है। ये रिपोर्ट सभी सेशन के बच्चों की रिजल्ट के बारे में ही है, तो उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है सेशन 2019 से 21, कौन सा ईयर, फर्स्ट ईयर के बच्चे, इनका रिजल्ट जो है वो 90% बच्चों का डिक्लेयर हो चुका है, यानी लगभग बच्चों का रिजल्ट आ चुका है। कुछ बच्चे रहते हैं, 10% बच्चे हैं, वो शायद इस कमी में रहते हैं क्योंकि हो सकता है उनके असेसमेंट मार्क्स नहीं अपलोड किए गए हों, इंजीनियरिंग ड्राइंग के मार्क्स नहीं अपलोड किए गए हों, तो वो अपनी ITI में कांटेक्ट कर ले, उनकी दोबारा डेट आएगी और वो जो जैसे ही उनके ड्राइंग के और असेसमेंट के नंबर अपलोड किए जाएंगे पोर्टल पे, तुरंत उनका रिजल्ट भी आ जाएगा। इसके बाद है सेशन 2019 से 21 सेकेंड ईयर के बच्चों की, इनकी जो टेंटेटिव डेट है वो कितनी है, 28 फरवरी, यानी आने वाली 28 फरवरी को इनका रिजल्ट आने के पूरे चांस है। टेंटेटिव डेट है, टेंटेटिव का मतलब होता है चेंज भी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा चांस रहते हैं कि इस तारीख को इनका रिजल्ट आ जाएगा। तो सेकेंड ईयर के बच्चे जिनका सेशन 2019 से 21 में एडमिशन हुआ है वो 28 तारीख को अपना रिजल्ट चेक करना शुरू कर दें। उसके बाद है सेशन 2020 से 21 फर्स्ट ईयर, जो सेशन 20 से 21 है और फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनके लिए भी जो टेंटेटिव डेट है वो 28 फरवरी 2022 ही है। 28 फरवरी को उनका रिजल्ट भी आ जाएगा। इसके बाद है सेशन 2020 से 22 फर्स्ट ईयर के बच्चे, इनका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है 20 फरवरी को। इस पर हमने एक वीडियो बना भी दिया था। ये वो बच्चे थे जिनको प्रमोट किया गया था, फर्स्ट ईयर में थे, इन्होंने केवल ड्राइंग और प्रैक्टिकल का पेपर दिया था, उन्हीं के बेस पे इनको प्रमोट कर दिया गया था। उसके बाद है सेशन 2018 से 20 फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर, यानी कि 2018 से 20 के बच्चे थे, चाहे फर्स्ट ईयर के बच्चे थे या सेकंड ईयर के बच्चे थे, उनके लिए जो टेंटेटिव डेट है वो कितनी है, 26 फरवरी। 26 फरवरी का इनका रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद है सेशन 2018 से 19 फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं, इनकी जो टेंटेटिव डेट है वो भी क्या है, 28 फरवरी को। तो जो मोस्टली आगे आने वाले रिजल्ट हैं वो कब आ जाएंगे आपके, 28 फरवरी को डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। तो आपने देखा कि किन किन का रिजल्ट आगे आने वाला है और किन बच्चों का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। अब मैं आशा करता हूं जिन बच्चों का रिजल्ट आ चुका है वो बहुत ही अच्छे नंबर लेके पास हुए होंगे और जिनका रिजल्ट आने वाला है वो भी बहुत अच्छे मार्क्स लेके पास हो जाएंगे। तो कमेंट में ये जरूर बताएं जिन बच्चों का रिजल्ट आ चुका है वो पास हैं या फेल हैं या उनके कितने परसेंट नंबर हैं। तो आप ये कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं, हमें अच्छा लगेगा। जिन बच्चों की अच्छी परसेंटेज आई है हमें भी खुशी होगी कि वो बहुत अच्छे मार्क्स लेकर पास हुए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं रिजल्ट को देखे कैसे, हालांकि इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी डाल दूंगा, उस लिंक पे जाके आप डायरेक्टली भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हमने इससे पहले एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस वीडियो में देख सकते हो कैसे आपने अपना रिजल्ट चेक करना। लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको। सबसे पहले आपने गूगल में सर्च करना है NCVT MIS portal. तो जैसे ही आप इस पर जाएंगे उसके बाद यहाँ टैब मिलेगा आपको, उसमें लिखा होगा वेरिफिकेशन, तो उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपने सेलेक्ट करना है marksheet verification. Marksheet verification में जाके आप अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर डालोगे, उसके बाद एग्जाम सिस्टम सेलेक्ट करोगे, आपका जो एनुअल है या सेमेस्टर सिस्टम है, इसके बाद ईयर, फर्स्ट ईयर है या सेकंड ईयर, इन सबको सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके सामने आपकी मार्कशीट खुल जाएगी। लेकिन एक बात ध्यान रखना, अभी कुछ बच्चों के मैसेज भी आ रहे हैं, जैसे रिजल्ट चेक करते हैं तो वहाँ लिखा आता है सेशन टर्मिनेटेड, इस तरह से लिखा आता है, या इसके अलावा कुछ प्रॉब्लम और है। ये प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि सभी रिजल्ट सब बच्चों के डिक्लेयर हो रहे हैं, पूरे भारत के बच्चे रिजल्ट देखने के लिए साइट पे आ रहे हैं, जिससे साइट पे थोड़ा सा ओवरलोड है, सर्वर बिजी आता है। तो अपना पेशेंस रखें, संयम रखें और अपना रिजल्ट चेक करते रहें। इसमें चिंता की कोई बात नहीं है, वो साइट की प्रॉब्लम है, आपकी प्रॉब्लम नहीं है। तो साथियों ये थी इन्फॉर्मेशन जो आपको देनी थी। तो उम्मीद आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जो बच्चे पास हो गए हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं जिन जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं। इसके बाद जो बच्चा इस चैनल पर नया है तो कृपया करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर आपको ITI से रिलेटेड सभी अपडेट और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। और जो अपडेट होती हैं मैं तब तक नहीं डालता जब तक मैं खुद कन्फर्म नहीं हो जाता कि ये जो अपडेट है वो सच है कि नहीं। तो धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।